अलो फ्रेंग्स आज यह बहुत डिटेल काम है यह वेल नॉन एक कंपोजिशन है और जून राद का तहानी है तो यह औरर भी बहुत आता है कस्टम बहुत रिट्वर्मेंट है आज इसका पूरा डिटेल डिजाइन मूराल आज बनाऊंगा बहुत डिटेल काम है ध्याद से कोई मोल्ड यूज नहीं करेंगे डायरेक्ट पूरा काम दरेंगे इसका साइज है पांच फिट बाइट फिट चोटा साइज है छोटा साइज लेकिन काम बहुत डिटेल है चलिए फिर पहले इसको ड्रॉ कर लेता हूं यह फ्लेक्स प्रिंट कर लिया मैंने ड्वाइं का बढ़ जाएगा तो यह पूरा ड्वाइं करने का बाद मैं भीज़ेंगे डिटेलिंग करेंगे चलिए फैले ड्वाइंग कंप्रीट होने का पादत है कैसे स्टेफ पर स्टेफिंग की लगाते पूरा काम दरेंगे पूरा इंप्रेशन यहां पर आकर बहुत हालका इंप् इसलिए आपको ध्यान से एक एक चीज़ को देखना है ड्राइंग को साइड में रखें और लेक्टी को लगाएंगे ठीक है तैसे लगाते हैं कहां से शुरू करना है यह बहुत है लेकिन फिर भी देखते हैं पहले उपर से स्टार्ट करते हैं चोटा-चोटा क्वाइल करके लगाता हूँ जो बेसिक फॉर्म है उसको पहले लगा देता हूँ उसके बाद भीरे-धीरे डिजाइन डीटेल में जाएंगे यह रॉप का टोम है हुआ है हुआ है हिए हुआ है हुआ है कि अ कर लगभव यह दिगर है बन गया अभी सरफ इसमें आप्स लाउंज को देखना है उसमें क्या करेंगे वायर्स से कटिंग करके इसको ठा देगा बाकि जो फीगर जो है फीगर को मिठ्टी लगा देता हूं उसके पाद जो हर एलिमेंट को मिठ्टी हो गया अभी देदेदे पॉलिस में जाएंगे उस जाली इसमें इस सब हाथ जो है यह बहुत प्रास्टिक्टिव में है तो यह बाद में आप लोगों को दिखाता हूं तो कैसा इसका और वैसा निया किया साही छोटा है हुआ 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 है हुआ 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 ह कर दो कर दो कि मिट्टी का जो रिलीफ है ये इसमें मिट्टी हम लोग लगा दिया अभी क्या करें आप्स और डाउंस देख लीजिए लगख ठीक है अभी फेस को थोड़ा आगे लेकर आना है और ठीक है अभी क्या करें सर्फेस को स्मूथ कर लेता है है स्पांज हलका स्पांज अब लेकर सर्फेस को स्मूथ करें उसके बाद और एक बाद देखता है सब्पेस को खाख अपर थोर सा अब पीछे करने उसी साब्से कर देंगे चलिए अब करके आपनी डैलकिस को स्मूथ करें य्म्मारी करें कि अभी यहां पे देखिए सब्पेस मुथ हो गया अभी क्या करें उस चैरी है और इस टेकर लेंबो टूस लेकर आउटर लाइन को स्मोथ करना है क्लीन करना है यह चोटा-चोटा बहुत चोटा-चोटा डिटेलिंग है मैं चाहता हूं क्या मोल्ड यूज ना करें रिपीट इसमें सब फ्री हैंड बनाएंगे आप लोग साथ में रहिए जहां पर मिट्टी काट करना है कटिंग कर लीजिए एक्स्टा मिट्टी चाहिए आप एट कर लीजिए क्योंकि मिट्टी है आपका सब सिर्फ फ्लेक्सिबल मेट्रियल है आप जो मर्जी कर सकते हैं सिर्फ मिट्टी को गिला रखना है यह सब जगा जो है आपको बंद करना ही है क्योंकि नहीं तो आपका लॉक हो जाएगा और आपका मोल्ड खराक हो जाएगा कास्टिंग नहीं निखलेंगा कि इदर अभी खाली है बाद में इसमें डास्ट बनाएंगे तो यह कभर हो जाएगा तीक है कर दो जाएगा जाएगा तीक है कर दो जाएगा नहीं है प्रें यहां पर देखिए छोटा-चोटा डिटेलिंग है प्रहले पूरा फिगर कंप्लिक करना है और सो रहे हैं आप यह पैर अभी बाकी है इसमें जादा द्यान देना है यह आपर लॉक ना बो जाएगा मतलब नहीं पूरा 3D को माने के लिए आप बना देंगे तो इसमें क्या होगा आपका जो पूटी मोल्ड है मतलब फाइबर मोल्ड है यह लॉक हो जाएगा तो वह आपको भ्यान देना है काम करते हैं तो यह फेज एक एक करके फेज और बोडी स्ट्रक्चर अपको जो रूमी है तो आप फोटोग्राफ डाउडर कर लेजिए कोई होर्स का उसको देख कर बनाएगे तो एक एक करके पूरा फिगा कंप्ली होगा बात में हम लोग जाएंगे डेकोरेशन एक कर यहां पर फेज भ बनाना है बहुत डिटेल प्राम है अपको प्लीज सापने रहें देखते रहें कर दो कर दो दो मिलाईब कर के लेखते लिए सापने आपको पर बनाएगे बनाएगे रहें अपकेको दोना आपके आपके लेखते रहां जाएब क्पके। बाई पाई तायोंक थचिल खिर ओुबर नहयों? बन्योरा कर दो कर दो कर दो अुई कर दो कर दो कर दो कर दो घुय कि यहां पर देखिए कोईल लगा कि इसको ठीप कर दिया और अभी छोटा-छोटा-छोटा-छोटा-छोटा ऐसा गुलाई आपके लगा रहा हूं अभी एक दो जगा पर जहां पर ज्वाइन टेडिया है वहां पर दौरसा चुटे-छुटे कोईल डिजाइंग में को बनाना बाकि यहां पर ज्यादा डिजाइन यहां पर नहीं करेंगे कुछ इंप्रेशन टूल्स चोटा-छोटा टूल्स लेकर इंप्रेशन की देदेंगे उसमें टेक्श्यर डाल के लिए बहुत अच्छा डिजाइन डग सकता है यह चोटा-चोटा जो टूल्स है इस टूल्स ल यह चोटा-चोटा जो जगह है इसमें कुछ ऐसे इंप्रेशन कोईल से घुमा घुमा के अब डिजाइन यहां पर बना सकते हैं कर दो बना सकते हैं कर दो बना सकते हैं कर दो बना सकते हैं